किताबें हैं, इसके बारे में मैं बताऊँगी कि ये किताब है किसकी। मैं भी पढ़ रही हूँ, आप भी पढ़ें। और ये किताब पढ़ने से क्या फ़ायदे हैं और इसके कितने फ़ायदे हैं, ज़रूर अगर आप पढ़ना चाहते हैं या आपका मन है कि और फील्ड से हटके आप टीचिंग लाइन में जाएँ, तो ये किताब बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। मैं सजेस्ट करूँगी कि आपको भी डिग्री लेनी चाहिए और किस चीज़ की डिग्री लेनी चाहिए ये भी सजेस्ट करूँगी। आपको भी बीएड दोस्तों करनी चाहिए, क्योंकि जब आप शिक्षित होते हो तो अगर आपको टीचिंग लाइन में जाना, आपको पढ़ाने का बहुत ज़्यादा शौक़ है, तो आपको ज़रूर ये डिग्री लेनी चाहिए। इसमें जो भी किताबें हैं, लेसन्स हैं और इसका पेटेंट क्या है, क्या रूल्स है, ये सारे हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। होता क्या है कि जब आप बीएड करते हो ना तो आपको एक डिग्री मिल जाती है एक टीचिंग लाइन के लिए, जो कि कंपलसरी होते हैं। तो आप लोग भी कंपलसरी के तौर पे तैयारी करें, क्योंकि इसमें सी टेट टेट के भी एग्ज़ाम्स होते हैं, दो टाइप के पेपर होते हैं। आप बीएड डिग्री लेना ही आसान नहीं होता कि आप बीएड डिग्री ले लिए तो आपको जॉब मिल जाएगा, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। आपको इसके लिए सरकारी जॉब, प्राइवेट जॉब के लिए तो आसान है कि आप डिग्री लेके आप प्राइवेट स्कूल में जा सकते हो, बट गवर्नमेंट जॉब के लिए थोड़ा सा टफ हो जाता है, मुश्किल सा हो जाता है। गवर्नमेंट जॉब के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको सी टेट की तैयारी करनी पड़ेगी या टेट की, जब तभी आपको इसका बेनिफिशियल है जब आप पास करते हो सरकारी जॉब के लिए, अदरवाइज़ कोई इशू ऐसा नहीं है। होता क्या है कि जब आप बीएड करते हो ना तो इसमें सेमेस्टर होते हैं, first semester, second semester, third semester, fourth semester, यानी कि ये फोर्थ सेमेस्टर में कंप्लीट हो जाते हैं। रूल क्या होता है, किताबें होते हैं, आपको पढ़ने होते हैं, एग्ज़ाम्स होते हैं जो कि देने होते हैं। ये ज़ाहिर तौर पे कोई भी कर सकता है जिसको लक्ष्य ये है, लक्ष्य है कि आई हैव टू डू, मतलब कुछ करने हैं लाइफ में, कुछ बनने हैं, तो आप कर सकते हो। ये सब चीज़ें बहुत नॉर्मल चीज़ें हैं। सेमेस्टर में जो भी पेपर होते हैं इजी होते हैं, कोई हार्ड पेपर होता नहीं है। आप लिख सकते हो, पढ़ सकते हो, आ, करना चाहिए। और रही बात सी टेट टेट की, तो इसकी कंपटीशन होती है, कंपटीशन में इसकी किताबें आते हैं, आपको कैसे तैयारी करनी है, क्या करनी है, ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि किसी भी फील्ड में आने से पहले हमको पूरी तरीके से जानकारी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो कंपटीशन में आप लोग भी आइए, तैयारी करें, किसी भी विषय की तैयारी करना है लेकिन करें, लेकिन उसकी पूरी जानकारी आपको होनी चाहिए। पूरी जानकारी के लिए मेरे साथ बने रहें, मेरे वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। इंस्टाग्राम जो मेरी इसमें आईडी है उसको ज़रूर आप फॉलो करें। आप मेरे साथ बने रहें और वीडियो पे कमेंट करना बिल्कुल भी आ, ना भूलें। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लास्ट में सब्सक्राइब करना ये भी ना भूलें। मेरे साथ बने रहने के लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद। Thank you.